ओम शांति। आपका स्वागत है आज 37 डे और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा हमें आज बताते हैं कि कैसे हम जो इंसान हैं, मनुष्य हैं, हम समझते हैं कि मुक्ति मतलब कि अंत में जब शरीर छोड़ दिया <clears throat> तो ही हमें मुक्ति मिलेगी। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि मुक्ति तो अब मिलनी चाहिए इस जन्म में, लेकिन किन चीज़ों से मुक्ति मिलनी चाहिए, किन बातों से मुक्ति मिलनी चाहिए, उसके विस्तार में आज परमात्मा हमें लेके जाते हैं। <clears throat> तो मुख्य मुक्ति है दुखों से। आज सारी इंसान की जितनी भी प्रजातियाँ हैं, सबके सब, चाहे वो किसी भी देश के हों, विदेश के हों, सबके अंदर किसी न किसी प्रकार का दुख है, अशांति है, और वो सारी चीज़ों की पूर्ति करने के लिए वो भौतिक चीज़ों में, दुनियावी चीज़ों में और फंसते जा रहे हैं। टेक्नोलॉजी हो चाहे मोबाइल फ़ोन्स हों, उसके अंदर घुसते जा रहे हैं। कोई भी ऐसी चीज़ जो कि हमारे सेंसेस को, हमारे इंद्रियों को खुश रखें कुछ समय के लिए, उसमें हम विलीन होते जा रहे हैं। तो परमात्मा कहते हैं लेकिन तब भी घर घर में अशांति क्यों है, दुख क्यों है? उसका कारण केवल एक ही है कि हम अपने आप को भूल चुके हैं, अपने गुणों को भूल चुके हैं, और सबसे मुख्य है हम परमपिता परमात्मा को, उनकी सच्ची पहचान को भूल चुके हैं। तो ये याद दिलाने के लिए परमात्मा हमें बताते हैं आज के वरदान में कि हम औरों की सेवा कैसे करें, अपने ही नहीं औरों के दुख भी कैसे हटाएं। अपने दुख हटाना तो हम मेडिटेशन से करते ही हैं, ब्रह्मा कुमारी से जो हम सीखते हैं, लेकिन उसके साथ साथ हम औरों के दुखों को कैसे हटाएं, तो आज उसी की चर्चा को लेकर के आगे बढ़ते हैं। परमा कहते हैं अपने स्वस्वरूप, हमारा जो सच्चा जो स्वरूप है, स्व मतलब ये स्वरूप नहीं, आप जो इस कैमरा में दिख रहे हैं <clears throat> आप मेरे शरीर को देख रहे हैं, लेकिन मेरा सच्चा जो स्वरूप है वो एक आत्मा है। मैं एक प्रकाश हूँ, मैं एक बिंदु हूँ, मैं एक एनर्जी हूँ, मैं एक ज्योति हूँ। एंड उस स्वरूप को अगर आप पहचान जाएंगे तो आप मुझे इस चमड़े की वजह से, मेरे रूप रंग की वजह से, मेरे पास में धन दौलत क्या है जो भी है, या आसपास जो भी लोग हैं, इंसान हैं, अपने परिवार के लोग हैं, उनको आप उस स्वरूप से देखना बंद करेंगे। उनको आप उनके मन, उनकी बुद्धि और उनके संस्कारों के अनुसार पहचानना शुरू करेंगे, जिस अनुसार परमात्मा हमें पहचानते हैं। तो क्या आप चाहेंगे कि परमात्मा भेदभाव करे रंग रूप का, धन दौलत का? और क्या आप सोच सकते हैं वो ऐसे करते होंगे? अगर वो ऐसे नहीं करते होंगे तो उनके उनके पास में कुछ ऐसा एक ज्ञान होगा जिस कारण से वो नहीं करते हैं। वो निर्वैर, किसी से वैर नहीं करते, निर्भय, उनको किसी से भय नहीं है किसी चीज से भी, तो वो किस स्वरूप में रहते होंगे? तो परमात्मा हमें उस स्वस्वरूप, आत्मिक स्वरूप की याद दिलाते हैं। सो अपने स्वस्वरूप और स्वदेश, ये शरीर का देश तो जहाँ जहाँ हम पैदा हुए हैं, जिस जिस देश में हम हैं, लेकिन स्व मीन्स आत्मा। आत्मा का देश कौन सा है, जिसको हम कहते हैं परम धाम, जहाँ स्वयं परम पिता परमात्मा रहते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि जब हम अपने स्व स्वरूप में रहते हैं और जब हम अपने स्व देश की स्मृति रहते हैं कि मेरा इस दुनिया में कुछ नहीं है, मेरा इस दुनिया से कोई लगाव नहीं है, दुख क्यों होता है? <clears throat> जब हम सारी चीज़ों को अपना मानना शुरू कर देते हैं, ये मेरा है, वो इंसान मेरा है, वो मेरी है। जब हम औरों को अपना मानना शुरू करते हैं, क्यों? क्योंकि हमने मान लिया कि हम इसी धरती पे थे, इसी धरती से जन्मे हैं, क्योंकि हमने अपने आप को शरीर समझ के रखा है, तब हमें दुख मिलना शुरू होता है, जिसको कहते हैं अटैचमेंट्स कहना, किसको, या आप कहें मोह कहना। तो मोह से भी बहुत दुख होते हैं। शरीर में कोई अगर बीमारी आई तो उससे मोह है शरीर से, शरीर की खूबसूरती से अगर मोह है, लोगों ने आपको बहुत बोला कि आप बहुत खूबसूरत हो या आप अच्छे दिखते हो, और आपके शरीर पे थोड़ा सा भी एक स्क्रैच आ जाए, कहीं पे चोट आ जाए, खरोच आ जाए, और आपका शक्ल जो अगर थोड़ी सी बिगड़ भी जाए, तो आपको उस समय दुख होना शुरू होता है। क्यों? क्योंकि शरीर से मोह है, अटैचमेंट है। तो परमात्मा कहते हैं अपने सच्चे स्वरूप को जब हम पहचान लेंगे तब ये सारे दुख अशांतियाँ हटनी शुरू होंगी, और उसी के आधार पर हम औरों की भी जो ये दुख अशांति की जो जड़ है उसको हम हटा पाएंगे। तो अपने स्वस्वरूप और स्वदेश के स्वमान में स्थित, स्वमान मीन सेल्फ रिस्पेक्ट में स्थित रहने वाले मास्टर लिबरेटर भवा। तभी हम मास्टर लिबरेटर, परमात्मा तो है पिता, हम उनके बच्चे मास्टर हो गए। आजकल के वातावरण में हर आत्मा किसी न किसी बात के बंधन वश है। जैसे हमने बात करी अभी, शरीर के बंधन में, खूबसूरती के बंधन में, धन दौलत के बंधन में, लोगों के संबंधों के बंधन में। कोई तन के दुख के वशीभूत है, तो शरीर का अगर कोई दुख है, शरीर में कोई अगर बीमारी है <clears throat> तो उसके वशीभूत है। तो हम यहाँ पे ब्रह्मा कुमारी इसमें इस बीमारी को होते हुए भी हम इससे डिटैच कैसे रहे, हमें दुख ना हो, शक्ल पे थोड़ी भी शिकच ना हो, हम उस कला को सीखते हैं यहाँ पर। कोई संबंध के, कोई संबंध में अगर दुख हो, अशांति हो, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम हो, उसके कोई इच्छाओं के, किसके बंधन में? इच्छाओं के। ये मेरी इच्छा पूरी नहीं हुई, मेरी ये इच्छा थी मेरे बच्चे के लिए ये हो जाए, मेरे बेटे के लिए हो जाए, मेरी बेटी के लिए ये हो जाए, मेरे हस्बैंड का ये हो जाए, मेरी वाइफ का ये हो जाए। तो यही सारी इच्छाओं में फंसे या मेरे अपनी खुद की इच्छाओं में फंसे हुए हैं। कोई अपने दुखदाई संस्कार स्वभाव के, किसी के अंदर अगर अलबेलापन है, पोस्टपोन करते रहते हैं हर काम को, आज सोचा लेकिन दस दिन बाद किया, आलस्य है किसी के अंदर, अपने संस्कारों से गुस्सा आ जाता है अचानक से, अहंकार आ जाता है अचानक से, कुछ बोलना नहीं चाहते लेकिन बोल पड़ते हैं, मुख से निकल जाता है। तो कुछ उन चीज़ों से दुखी हुए हैं कुछ लोग कि मेरे पे सेल्फ कंट्रोल क्यों नहीं है मेरे अंदर, वो गुस्सा क्यों आ जाता है, मैं तो लोगों का दिल क्यों दुखा देता हूँ या दुखा देती हूँ।
तो कुछ उस चीज़ से परेशान है। परमात्मा कहते हैं कोई प्रभु प्राप्ति ना मिलने के कारण मनुष्य की प्राप्ति नहीं होती है। प्रभु से बहुत प्रेयर्स करी, मंदिरों में गए, अपना टिप्पड़ घिसी अपनी, मतलब कि माथा अपना घिस दिया अपना, चप्पलें घिस गई हैं चलते चलते, तीर्थ करते करते, लेकिन प्राप्तियां नहीं हुई, प्रभु प्राप्तियां, है ना। कोई बोलता है मुझे संतान मिल जाए, कोई चाहता है कि घर दौलत अच्छी हो जाए, कोई चाहता है कि मेरा बिजनेस अच्छा चल जाए, तो प्रभु प्राप्तियां भी नहीं होने से क्या होते हैं, इच्छाओं से वो क्या होते हैं, फंसे रहते हैं। पुकारने चिल्लाने के दुख के वशीभूत हैं। ऐसी दुख अशांति के वश आत्माएं अपने को लिबरेट करना चाहती हैं। तो सच्ची, सच्चा लिबरेशन क्या है? यही चीज़ों से लिबरेट होना ही सच्चा लिबरेशन है। तो परमात्मा इसी के तो आकर के ज्ञान देते हैं हमें, कि हमें बताते हैं कि वो सत्य ज्ञान क्या है, जिसको कहते हैं विजडम, स्पिरिचुअल विजडम, आध्यात्मिक ज्ञान, जिससे हम आत्माएं क्या हों, इन सारी चीज़ों से मुक्त होते जाएं, जिसको कहते हैं लिबरेशन, जिसको कहते हैं मुक्ति। तो आगे बढ़ते हैं, परमात्मा कहते हैं तो उन्हें दुखमय जीवन से लिबरेट करने के लिए अपने स्वस्वरूप और स्वदेश के स्वमान में स्थित रहे। स्वस्वरूप की मैं एक आत्मा हूं और स्वदेश में परम धाम की रहने वाली आत्मा हूं। रहमदिल बन, मास्टर लिबरेटर बनो। तो अगर आप भी देखते हैं कि आसपास आपके संबंधी अगर किसी प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं, तो आप चाहेंगे कि आप उनको लिबरेट करें, तो उसके लिए तो आपको ज्ञान चाहिए। तो स्पिरिचुअल नॉलेज ब्रह्मा कुमारी में आकर लेकर के अगर कर सके तो उनको भी लेकर आइए, उनको भी सिखाइए मेडिटेशन, और साथ ही साथ उनको समझाइए कि कैसे आप मेडिटेशन और उस ज्ञान से आप स्वयं को भी लिबरेट और औरों को भी लिबरेट कर सकते हैं। इसी के साथ ओम शांति।